इस वक्त की एक वरी खबर आ रही है नालंदा से जहां लालो यादव के बेटे तेज परताब की जान उसके चाचा ने ले ली है अब देख रहे हैं DTW24 News और मैं हूँ आपके साथ राधा आईए आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला नालंदा जिले के दीपनगर थाना इलाके के स्यामनगर गाउं में घरेलू विवाद के दौरान चाचा ने अपने डेर माह के भतीजे को जमीन पर पटक दिया जिससे मासूम की दधनाक मौत हो गई है इस मामले में दीपनगर थाना पूलिस ने चाचा और चाची के विरुध नामजद एफायार धर्च किया है बताया जारा है कि लालू यादव का अपने सगे भाई प्रभात यादव से घर के बटवारे को लेकर विवाद चल रहा था इसी विवाद को लेकर प्रभात ने लालू यादव को लाठी डंडे से पीट कर उसे जखमी कर दिया फिर उसकी पत्नी रावरी देवी के गोद से तेज बरताब को छीन कर जमीन पर पठक दिया इस घर्टना का सबसे बरा पहलू या है कि लालू यादव और रावरी देवी दिव्यांग है इस घर्टना के बाद गाउ में मातमी सननाटा पसरा है इस घर्टना के विवाद में कोई भी सक्स कुछ भी बोलने से इनकार कर रहा है वहीं अपने बचा में आरोपी प्रधात यादव का कहना है कि उसने खुद अपने बच्चे को जमीन पर पटक दिया है और आरोप मुझ पर लगा रहा है भरहाल मामला चाहे जो भी हो पुलिस ने एफायार दर्जगर आरोपी की गिरफतारी के लिए कारवाई सुरू कर दी है गाटना की गाहा की बटवारा के लिए गारी गलोज बरावर करते रहता था आठ दिन से लगाता आरी बरा तो फिर क्या हुआ? फिर गारी गलोज होते होते हाथा बाहें वह मारा मारी हुआ बुतुरु पटग देता हम भी अबेशन हो गए तो वह भी आपके बेटा ही है हाँ बेटा ही है और ये भी बेटा है यानि आपके पोता की मौत हो गई है कापी दिन से विवाद चलना था था? वह के ऐधा जबता है इसे कर देना है इसे कर देना है अधा में आपन जगे है में कुछ हो करें द्थुआ करें चाहिए धकर करें चाहिए पकेई हैं कि यह दिव्यांग है यह उरत इसे मूं से इसाप से नहीं पलते हैं यह पिकलांग के हैं की नाम होने प्राइजने लियास दरसल यह जो परिवार है वह लालू यादब का बहुत बड़ा फैन है और इस बज़ा से अपने परिवार के हर एक सक्स का नाम लालू यादब के परिवार पर रखा है बिहार समय देश और दुनिया की तमाम ख़बरों से अपडेट रहने के लिए बने रहे हैं डिटी डबलू 24 न्यूज के साथ अगर आप हमारे इस न्यूज को फेस्बुक पे देख रहे हैं आप हमारे पेस को लाइक करें यूट्यूब पे देख रहे हैं आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रस करें ताकि हर खबर सबसे पहले पहुचे आप तर